दोस्तों आज मैं आपके लिए फिर से एक नई वीडियो लेके आया हूं। इस वीडियो में आज मैं अनबॉक्सिंग और कंपैरिजन करने वाला हूं दो फेमस ब्रांड के मल्टीपर्पज इलेक्ट्रिक केटल का, जिसकी डिमांड सबसे ज्यादा है। तो सबसे पहले मैं ये प्रोडक्ट आपको दिखा देता हूं। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, जो मेरे राइट हैंड साइड पर है ये है Pigeon का मल्टीपर्पज इलेक्ट्रिक केटल, और यहाँ पर जो मेरे लेफ्ट हैंड साइड पर है ये है Agaro का मल्टीपर्पज इलेक्ट्रिक केटल। दोनों की कैपेसिटी वन पॉइंट टू लीटर की है और पावर कंजप्शन छह सौ वाट की है, और इसमें आपको कंप्लीट वन ईयर की वारंटी मिलेगी दोनों के साथ। वीडियो को मैं तीन स्टेप में कंप्लीट करूंगा। जो हमारा पहला स्टेप होगा, पहले स्टेप में मैं करूंगा इनकी अनबॉक्सिंग और आपको दिखाऊंगा इसके हर एक पार्ट को, इसमें क्या क्या एसेसरीज आपको मिलती है। स्टेप टू में हम करेंगे इन पे फूड टेस्ट। तो इसमें मैं तरह तरह के डिशेस बनाऊंगा और देखते हैं इनमें क्या क्या प्रॉब्लम्स या क्या क्या कमियां आती हैं। और जो हमारा लास्ट स्टेप होगा उसमें मैं बताऊंगा आपको इन दोनों में से सबसे बेस्ट आपके लिए कौन सा है। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें।
अगर आप इस इलेक्ट्रिक केटल का लेटेस्ट प्राइस पता करना चाहते हो तो डायरेक्ट लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दिया है, वहां से अगर आप प्राइस चेक कर सकते हो और बिल्कुल ओरिजिनल और ब्रांडेड डिस्काउंट के साथ खरीद सकते हो। ये है केटल की बेस प्लेट। केबल की length approx one point one metre है। ये है लीड जो कि स्ट्रॉन्ग ग्लास और स्टील से मिलकर बनी हुई है। इसका हैंडल प्लास्टिक का है। ये है प्लास्टिक का बाउल जो कि फॉगी कलर में है। ये है एग बॉयलर रैक। ये है स्टेनलेस स्टील की ग्रिल और ये है केटल विथ एडजस्टेबल रेगुलेटर के साथ, जहां से आप टेम्परेचर को एडजस्ट कर सकते हैं। इसकी जो बॉडी है वो तीन सौ चार स्टेनलेस स्टील से बनी हुई है। Pigeon के इस इलेक्ट्रिक केटल बॉक्स को ओपन करने पर ये जो लिड है ये ग्लास और स्टील से मिलकर बनी है और इसका हैंडल प्लास्टिक का है। और ये जो बाउल है ये ट्रांसपेरेंट है और काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल है। और ये है स्टील का स्टैंड और ये है Pigeon का electric kettle with temperature regulator और ये है इसकी base plate with power cable जिसकी लेंथ है ज़ीरो पॉइंट नाइन मीटर। Agaro के इस इलेक्ट्रिक केटल का जो वेट है वो है चार सौ बहत्तर ग्राम और वहीं पर Pigeon के इस इलेक्ट्रिक केटल का जो वेट है वो है चार सौ इकतालीस ग्राम। अब मैं Pigeon के केटल में मैगी बनाऊंगा और देखते हैं इसकी स्टील बॉडी पर क्या इफेक्ट होता है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंटेनर में मैगी बनाई थी, तो मैगी का जो थोड़ा सा जला हुआ पार्ट है इस पर चिपक गया है। अब अंडे को बॉईल करते हैं। इसके लिए सिर्फ इतना पानी लेना है जिससे अंडे का जो बेस है वो पानी से टच करे। और अब बनाते हैं इसमें कॉफ़ी और देखते हैं इसके कंटेनर पर क्या इफेक्ट होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंटेनर बिल्कुल क्लीन है। अब Agaro के भी इलेक्ट्रिक केटल में जल्दी से मैगी को बना लेते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं इसके कंटेनर में थोड़ी सी मैगी चिपक चुकी है, जो कि ईजिली आप इसको क्लीन कर सकते हैं। Agaro में भी अंडे को बॉईल कर लेते हैं और एग रैक को अच्छे से सेट करते हैं। और अब दस मिनट तक अंडे को बॉईल करेंगे और फिर रिजल्ट देखेंगे। और अब लास्ट में इस Agaro केटल में दूध को बॉईल करेंगे और देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। तो कंटेनर में देख सकते हैं दूध का बहुत छोटा पार्ट थोड़ा सा इसमें चिपका हुआ है, बट इजीली ये क्लीन हो जाता है।
तो अगर हम Pigeon के इस इलेक्ट्रिक केटल में किसी चीज़ को ज़्यादा देर तक बॉयल करते हैं या फ्राई करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जलने के निशान आपको साफ साफ दिख जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं साइड में जल चुका है। आप इसको इजीली क्लीन कर सकते हैं, पीताम्बरी का यूज कर सकते हैं, इजीली क्लीन हो जाएगा। बट यहाँ पे ये जलने के निशान दिख जाते हैं क्योंकि जो इसकी स्टील बॉडी है वो थोड़ी सी थिन है, मतलब पतली है। और वहीं पर बात की जाए ये Agaro में, तो Agaro की स्टील बॉडी थिक होने मतलब मोटी है, तो इस वजह से इसमें जलने के निशान आपको बिल्कुल नहीं दिखेंगे। बहुत माइनर हल्के फुल्के आपको देख सकते हैं अगर आप इसमें ज़्यादा देर तक चीज़ों को बॉयल करते हैं, वो इजीली क्लीन हो जाता है। जैसा कि अभी आप लोगों ने देखा कि मैंने दोनों पर ही एक्सपेरिमेंट और टेस्ट करके आपको दिखाया। अब बारी आती है इन दोनों में सबसे बेस्ट आपके लिए कौन सा है। तो उससे पहले मैं आपको थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दे देता हूँ। दोनों ही स्टेनलेस स्टील तीन सौ चार के बने हुए हैं। फर्क बस इतना है, जो ये Pigeon की जो बॉडी है स्टील की ये थोड़ी सी पतली है और यहाँ पर जो Agaro की ये बॉडी है स्टील की ये थोड़ी सी थिक है। अगर आप Pigeon की स्टील बॉडी पर प्रेशर लगाते हैं इस तरीके से देख सकते हैं ये बिल्कुल कॉम्प्रेस हो जाती है। देख सकते हैं इस तरीके से, देख लीजिए ये कॉम्प्रेस हो चुकी है क्योंकि ये काफ़ी पतली है इसलिए जल्दी से इजीली कॉम्प्रेस हो जाती है। वहीं पर हम Agaro की स्टील बॉडी पर अगर कंप्रेसिव फोर्स लगाते हैं तो ये ईजिली जल्दी से देख सकते हैं, मैंने इस पर पूरा फोर्स लगाया है तो ईजिली ये कॉम्प्रेस नहीं होता है। और यहाँ पर देख सकते हैं ये ईजिली कॉम्प्रेस हो जाता है, तो यहाँ पे थिकनेस की प्रॉब्लम है। Pigeon के पावर सप्लाई की जो पावर केबल है इसकी जो लेंथ है वो अप्रॉक्स वन मीटर है। वन मीटर में टेन सेंटीमीटर कम है जो मैंने आपको मेजर करके दिखाया था। और वहीं पर Agaro में बात की जाए तो Agaro के पावर केबल की जो लेंथ है वन पॉइंट वन मीटर के अप्रॉक्स है। Pigeon के मुकाबले Agaro की केबल थोड़ी सी लॉन्ग है। बात करते हैं इन दोनों की लीड की, तो ये जो Pigeon की लीड है काफ़ी हैवी है, देख सकते हैं। बट इसका जो आप हैंडल देख सकते हैं, अगर आपके हाथ में ऑयल लगा होगा तो ये इसका हैंडल ईजिली छूट सकता है और टूटने का चांस ज़्यादा है। वहीं पर Agaro में ऐसी प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलती, इसमें आप इंसर्ट कर सकते हैं अपने जो फिंगर्स हैं और ईजिली इसको कैरी कर सकते हैं। देख सकते हैं इसकी जो लीड है ये लाइट वेट है। ओवरऑल परफॉर्मेंस के बेस पर अगर नंबर वन पर दिया जाए तो ये Agaro का मल्टी केटल आता है और नंबर सेकंड पर ये Pigeon का इलेक्ट्रिक केटल आता है। तो ये जो Agaro का ये देख सकते हैं ये रेगुलेटर है जहाँ से आप ऑफ कर सकते हैं और टेम्परेचर को इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं। तो ये जो इसका रोटेटरी रेगुलेटर है ये काफ़ी स्मूथली वर्क करता है। और वहीं पर बात करते हैं Pigeon का, तो Pigeon में आप देख सकते हैं थोड़ा सा हार्ड रोटेट करता है, देख सकते हैं आपको थोड़ा सा हार्डनेस फील होगी। बात करते हैं इनके प्राइस की, तो इनके जो प्राइस में डिफरेंस है वो सौ से लेकर डेढ़ सौ रुपए के बीच में डिफरेंस है। अगर आपको इनका लेटेस्ट प्राइस पता करना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में डायरेक्ट लिंक दिया है, वहां से आके आप इनका प्राइस चेक कर सकते हो और बिल्कुल ओरिजिनल ब्रांडेड डिस्काउंट के साथ खरीद सकते हो। आप जो मेरे हाथ में देख सकते हैं ये है एग बॉयलर स्टैंड, तो ये सिर्फ Agaro के साथ मिलेगा, Pigeon के साथ आपको नहीं मिलेगा। इसके लिए आपको अलग से पे करना पड़ेगा इसको खरीदने के लिए।
अगर आप इलेक्ट्रिक केटल का यूज कर रहे हैं तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों का काफ़ी ज़्यादा ध्यान देना होगा। तो सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, कभी भी आप इसको डायरेक्टली वाटर में ना धोएं। अगर आपको इसको धोना है तो सबसे पहले आपको इसकी लीड को हटाना है और उसके बाद ये देख सकते हैं इस सिर्फ इसी चीज़ को आपको धोना है अंदर से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सॉकेट है जहाँ से कनेक्ट होता है। तो अगर इसमें पानी जाएगा तो ये शॉर्ट सर्किट कर सकता है। तो इसमें अगर पानी चला भी गया हो तो इसको सूखने दें, तभी इसका यूज करें। आप नॉर्मली यहाँ साफ कर सकते हैं। साफ करते समय एक चीज का ध्यान रखें, कभी भी आप इसमें मेटल वाला स्क्रब बिल्कुल यूज ना करें। अगर मेटल वाला स्क्रब यूज करेंगे तो स्क्रैचेज आ जाएंगे। सिर्फ आप इसमें नॉर्मल स्क्रब का यूज कीजिए, जैसे प्लास्टिक का हो गया, फोम का हो गया, और इसको अच्छे तरीके से साफ कर दें। अगर गलती से पानी यहाँ चला गया हो तो इसको सूख जाने दें, फिर इसका यूज करें। इसको आप गीले कपड़े से साफ कर सकते हो। आपको एक इंपॉर्टेंट चीज का और ध्यान देना है, जब भी आप इसका यूज करें तो ये ध्यान रखें कि ये खाली यूज ना करें। जैसे कि अभी ये खाली है, आपने इसको पावर में प्लग कर दिया और इसमें कुछ भी चीज नहीं है तो ये खराब होने के चांस ज्यादा रहते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मिनिमम और मैक्सिमम का मार्क दिया हुआ है। अगर आप इसमें पानी, दूध या कुछ भी बना रहे हैं तो ये जो मिनिमम है इससे ऊपर ही रखें। इससे क्या होगा, इसमें जो भी आपका सामान होगा वो इसमें चिपकेगा नहीं और अच्छी तरीके से बन जाएगा। तो इन सब चीजों का आपको ध्यान रखना है। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलते हैं नई वीडियो में नए प्रोडक्ट के साथ, नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।